अध्याय चौदा वृत्त का त्रिज्याखन एवं चाप की लंबाई सेक्टर ओफ अ सर्कल एंड लेंथ ओफ आर्क बच्चों आप अपने आसपास अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में बहुत से वृत्ताकार वस्तुएं देखते हैं जैसे कि साइकल का पहिया यह सिखका जो की वृत्ताकार है और ऐसे ही कुछ घड़ी के जो डायल होते हैं वो भी वृत्ताकार होते हैं चलिए आज हम वृत्त को ही पढ़ने और समझने के प्रयास करते हैं इसके लिए हम एक वृत्त बना लेते हैं मान लिजिए एक वृत्त हमने यहां पर लिया केंद्र O और उसकी त्रिज्या हो गई O A और यह हमने एक वृत्त बना लिया जैसे कि हमने कहा ये वृत्त का केंडर O है ये उसकी त्रिज्या O A और ये जो वृत्ताकार पथ हम देख रहे हैं इसे कहते हैं वृत्त की परिधी बच्चों यदि हम इस त्रिज्या O A को इस प्रकार से परिधी के दूसरे सीरे तक ले आए तो ये जो रेखा खंड आप देख रहे हैं इसे कहते हैं वृत्त का व्यास ये वृत्त का व्यास त्रिज्या का दो गुना होता है ये भी एक वृत्त का व्यास है ये भी वृत्त का परिधी यदि हम वृत्ति की परिधी की गढ़ना करना चाहते हैं तो वृत्ति की परिधी और उसके व्यास में एक निश्चित अनुपात होता है इस निश्चित अनुपात को ही हम पाई कहते हैं पाई का मान आप जानते हैं ना बिल्कुल सही तीन दशमलों एक चार के यदि इसकी गढ़ना करनी है तो हम परिधी के लिए व्यास को यदि हम पाई से गुणा कर दे तो परिधी बराबर क्या मिलेगा व्यास गुणित पाई और व्यास का मान कितना होता है तिज्या का दो गुणा तो हम लिख सकते हैं परिधी बराबर पाई गुणित टू आर इस के लिए हमें फिर से एक वृत्त लेना होगा और यदि हम उसका वृत्त बना ले तो देखिये ये जो नारंगी रंग का छे तर आप देख रहा है ना वृत्त का यही वृत्त का छे तरफल कहलाता है वृत्त के छे त्रिज्य खंड पर बात करते हैं इसके लिए फिर से एक व्रित्य ले लेते हैं व्रित्य का केंद्र O उसकी त्रिज्य ले ली हमने O A और हमने बनाया एक व्रित्य इस वृत्त की परीधी पर हम दो बिंदु ले लेते हैं X और Y इन दोनों बिंदुओं को वृत्त के केंद्र O से मिला देते हैं ये OX और OY क्या है? वृत्त की त्रिज्जाएं है वृत्त की ये दो त्रिज्जाएं और ये जो XY चाप आप देख रहे हैं इनके द्वारा ये जो घिरा छेत्र है यही त्रिज्जाखन कहलाता है वृत्त पर हमने ये जो दो त्रिज्जाएं बनाई हैं इन्होंने वृत्त को दो भागों में विभक्त कर दिया है एक भाग ये है और दूसरा ये क्योंकि ये भाग छोटा है तो इसे हम लगुतिर्जाखन कह सकते हैं और ये भाग बड़ा है तो इसे हम दर्गतिर्जाखन कहेंगे